प्रिधानमंती नरेंद मोदी ने देहरदून में बरी हुंकार अथा था विकास पर योजनों का क्या लोकापन जनता को क्या संबोदिन संयुत किसान मोर्चा की मीटिंग हुई सरकार से बात करने के लिए बनाए गई पांस सदस्यों की कमेटी एमेसपी पर भी होगी बात गुरखपुर अर्थे स्टेशन का शुभारम सीम योगी और अनराग सिंग ठाकुर ने किया शुभारम कहा कलाकारों को मिलेगा सुनहेरा अफसर वरिंदवन पहुंची अभी नेत्री कंगना रनाओत पत्रकारों को दिया जवाब कहा मेरा किसी भी पार्टी से कोई संबंध नहीं नमस्कार सुभगत आपका नीजवल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल जागी प्रिधान मंती नरे नमोदी ने देरदून में 18,000 करोड की परियोजनाओ का शुलन्यास और लुकापन किया आपको बता दें इस परियोजनाओ में दिल्ली देरदून आर्थिक गल्यारा भी शामिल है इस दोरान उन्होंने विजज संकल्प महरेली को संबूदित करते हुए क्या कुछ कहा आपको सुनाते हैं इतनी बड़ी संख्या में हमें आशिरवात देने आये हैं आपके इसने आपका आशिरवात ये आशिरवात का प्रसाथ पाकर हम सभी अभी भूत है उत्राखन पूरी देश की आस्ताई नहीं बलकि कर्म और कठोर्ता की भूमी है इसलिए इस खेत्र का विकास यहां को भव्य स्वरूब देना डबल इंजिन की सरकार की सरवोच प्रांथ मिक्ता है किसी भावना से सिर्फ बीते पांच वर्षों में उत्राखन के विकास के लिए के इंदर सरकार ने एक लाग करोड रुपीज से अधीक एक लाग करोड रुपीज से अधीक परियोजनाएं स्विकरत की हैं इन सभी परोजेश के लिए उत्राखन के लोगों का बहुत-बहुत अभिनन्दन करता हूँ, बहुत-बहुत बधाई देता हूँ जो लोग पूछते हैं कि डबल इंजिन की सरकार का फाइदा क्या है, वो आज देख सकते हैं कि डबल इंजिन की सरकार कैसे उत्राखन में विकास की गंगा बहा रही है भाई और बहनों, इस सताब्दी की शुरुवात में अटल विहारी वाजपईजी ने भारत में कनेक्टिविटी बढ़ाने का अभियान शुरू किया था लेकिन उनके बाद दस साल देश में ऐसी सरकार रही जिसने देश का उत्रा खंड का बहु मुल्य समय विर्थ कर दिया आज भारत की निती, गती शक्ति की है, दो गुनी, तिन गुनी तेजी से काम करने की है सालों साल अट्की रहने वाली परियोजनाओं, बीना तैयारी के फिटा कार देने वाले तौर तरीकों को पीछे छोड़कर, आज भारत नवनिर्माण में जूटा है 21 सदी के इस कालखन में भारत में कनेक्टिविटी का एक ऐसा महा यग्य चल रहा है जो बविश्य के भारत को विख्षित देशों की संग्रा में लाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा इस महा यग्य का ही एक यग्य आज यहाँ देव भूमी में हो रहा है बाइव भूमी में स्रद्धालू भी आते हैं उद्यमी भी आते हैं प्रकृती प्रेमी सैलानी भी आते हैं इस भूमी का जो सामर्त है उसे बढ़ाने के लिए यहाँ आदूनिक इंफ्रासेक्टर पर अभुत्पुर्वक काम किया जा रहा है चार धाम आल बेदर रोड परियोजना के तहर आज देव प्रयासे स्रीकोट और ब्रह्मपुरी से कोडियाला वहां के प्रोजेस का लोकारपन किया गया प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के उत्राखन दौरे से बीज़ेपी पूरी तरह से मिशन दोज़ा बाइस में जुड़ गई है वहीं सब सब अब उत्राखन के मुख्य मंत्री पुश्का सिंग धामी ने जनता को संबोधित किया क्या कुछ कहा सीम धामी ने आप भी सुनेगे आरणी प्रधान मंत्री जी आपके महान विचारों पर चलकारी आज उत्राखन विकास की रहा पर अगरसर है हमें पूर्ण विश्वास है कि आपके मारदसन में सिग्र ही हम भारत के सर्वसर्ष्ट राज्य बनेंगे माननी प्रधान मंत्री जी के मारदस्टन और केंद्र सरकार के सहयोग से राज्य में पिछले पांच वर्सों में करीब एक लाग करोड उपे सी भी अधिक की विविन परयोजनाये प्रदेश के लिए स्विक्रित हुई हैं इन में से बहुत सी योजनाये पूर्ण हो चुकी है और अन्य पर काहरे चल रहा है उत्राखंड के सतस विकास के प्रती यह आजनी प्रधान मंत्री जी के समरपण का नतीजा है कि आज उनके द्वारा इसी मंच से अठारा हजार करोड से भी अधिक की विकास योजनायों का लोकारपण वसिला नियास किया जा रहा है जिसमें दिल्ली दहरादून एक्सप्रेस वे भी सामिल है इस एक्सप्रेस वे के बनने से दिल्ली से दहरादून की दूरी मात्र दो घंटे में पूरी की जाएगी कुछ बर्स पूर ऐसा सोचना भी अकलपनी सा लगता था चाहे आज सडक मारगो उत्राखंड के कोने कोने से जोड़ना हो पहाड़ पर रेल पहुचाने जैसा कथिन कारे करना हो या द्योभूमी के सहरों को हैली सेवा से जोड़ना हो आजनी परधान मंत्रीजी के ने-तो तुमें हमने कनेक्टिवीटी को विकास का मूल वान कर कारे किया है इ और बहनों आजनी प्रधान मंत्री जी ने 2015 में प्रभावी प्रसाशन के लिए प्रगती अर्थात प्रोएक्टिव गवर्नेंस एंड टाइमली प्रधान मंती नरीन मोदी धेरदून के दौरे पर रहे और इस दौरान इन जनसभा में बारी संख्या में लोग भी जुटे वहीं पी-म की तरफ से दी गई सौगात पर जंता की क्या राय रही वो भी आपको सुनाते हैं तो प्रेड मेड़ान में हुई प्याम निरेइंद मोदी की विशाल रैली के बाद जानने की कोशिश करते हैं कि कार्यकरताओं में कितना जोश है सर पैम निरेन्द मोदी ने आप लोगों को संबोधन किया जितना विकास āजारे प्रदेश 사š करो chancesgehen कि और हमारा उत्रखराखन का आदमी यही है कि हम सत के साथ चलते हैं सच बात बोलते हैं और हमारा विकास चाहिए हमसव Hugh Hefoto जो λोगत भूटा हूआ ता आज हम विकास का पास्त के रास्ते में हम चल रहे हैं लेकिन मोदी को भी हम को लोग को घर्ब से हाफ लिए की हम सब मोदी के साथ इसा नहीं कि मोदी आखेला है तो उत्राखन का बात्षियों ने जाहें कोई 300 कोई अ कि तिन सो यूनिट बिजनी फ्रीज देगा एक गरीब आदमी का एक मकान है एक मकान में तीन सो यूनिट कहां से हो पाएगा हमें बहुत अच्छा लगा कि मोधी जी देहरादूर में आए हमें बहुत कुछी हमारा जो उत्राखंड़ाई बिकास करेगा और आगे मला यूवा सब्सक्राइब तरक करें हमारी जो रोड है जितने खोलाप है उस से बहुत अच्छी हो राए है और जो उन्होंने हमारे लिए कि होती अच्छा किया है अश्मान काड़ और लड़कियों के लिए बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ और क्या बहुत सारे चीजे मतला हमारे देश के लिए किया है उन मिला के कहा जा सकता है कि परेड मैदान के इस ग्राउंड से पीम नेरेद मोधी ने पहली बार अपना अपाती ये तो बन बताएगा लेकिन आज की रहली से ये तो साव है कि एक बार फिर बाजपा के कार्यकरता लोगों में जोश भरने का काम पीम नेरेद मोधी करते हुए आज नजर आए थे गरदों से न्यूस वर्ड इंडिया के लिए सुभाश को संयूत किसान मोर्चा की ये एहम बैठक आज हुए इस मीटिंग के बाद सरकार के साथ बात करने के लिए संयूत किसान मोर्चा ने पांच नेताओं की कमेटी बनाई है कमेटी मेबल बी, राजवाल, गुर्णाम, चंडूरी, शिफ कुमार कका, युदवीर सिंग, अशोग धवले के नाम शामिल किये गए हैं पांच लोगों की एक कमेटी सरकार के साथ सभी बुद्दों पर बात करने के लिए बनाई गई है, जिसमें MSP पर भी बात चीत होगी हाला कि MSP को लेकार अभी नाम तै नहीं हुए है, स्यूत किसान मोर्चा की अगली बैठक आपको बता दें, साथ दिसंबर को होगी ऐसे में किसान नेता, दर्शन पाल सिंग ने कहा है, कि सभी किसान संगठनों के नेताओं ने कहा है, कि जब तक किसानों के खिलाफ मामले जो दर्श किये गए हैं, वो वापस नहीं लिये जाते, वो वापस किसान नहीं जाएंगे आज सरकार को एक साव संकेत भीचा गया है कि हम आंदोलन वापस लेने वाले हैं जब तक कि किसानों के खिलाफ सभी मामले वापस नहीं लिये जाते तब तक आंदोलन वापस नहीं लिया जाएगा जो लेटेस्ट कित नोलिज है जो एसकेम ने तहे किया यहां पर मिटिंग में वो जो पांच लोग तहे किये हैं एक कमेटी निर्दास की वो कमेटी भारा सरकार से बातचीत करेगी वो 39 कुरूप से ओट्वाइस कमेटी एसकेम की है उसके नाम हम बता दते हैं यह राज्यवा जी है जो सेनियर हमारे लीडर है पंजाब से हैं और स्विकुमार काका जी है यह गुरुणाम सिंग चाड़ून जी है यूपीर सिंग जी है और असोक धवले जी यह पांच लोगों की कमेटी बनाई है जो भी सरकार से बातचीत करेंगे किसी भी मसले में बात होगी तो यह सरकार से बातचीत करेंगी और अगली जो मिटिंग एसकेम की यहां पर होगी यहां पर ही होगी 11-12 बजे के आसपास का टाइम रख्या गया है वाजपूर में पूर्ख काबिनेट मंत्री यश्पाल आरे और उनके बेटें संजीव आरे पर हमला हुआ है दरसल समर्थ को ने कि में 20 लोगों के साथ किंदा ने लाथी टंडों से हमला किया ऐसे में संजीव आरे ने कहा कि मेरी और पिता की हत्या करने की साज़स प्रची गई थी दो समर्थ को ने अपने उपर बार झेल कर हमें बचाया वरना कुछ भी अन्हूनी हो सकती थी मामले की पूरी जांच की जाने चाहिए हमले के पीछे जो भी है उन्हें कड़ी सजा मिलनी चाहिए हरिद्वार के नजीव वार डीपो की रोडवेज बर्स श्यामपूर के पास हाइवे पर हैंडल जांब होने की वज़ा से सड़क पर पलट गई जिसमें लगबग 30 से 44 स्यात्री सवार थे सूशना पर पहुंची पोर्स मौके पर पहुंची और तुरंट सवारियों को बस से बाहर निकाल दिया वहीं किसी को गंभीर चोट नहीं आई है आपको उतादिंग पुलिस ने बस साइट करवा आई और यातयात को फिर से शुरू करवा दिया बहादराभाद के टीरी विस्थापिद सुमन नगर श्रित में वन विभाद के सुमन नगर हाईवे के किनारे वन विभाद की तरफ से अपनी रिजर्व लेंड में अवैद रूप से निकाले गए रास्तों को बंद कर दिया जिसके बाद वहाँ के प्रापटी डीलरों और भूम मावियों में हर्तम मच गया इसे में हरिद्वार वन प्रभाद के अधिकारियों के मताबएक प्रापटी डीलरों ने वन प्रभाद की रिजर्व लेंड भूमी पर आफगमन शुरू कर दिया था उनके पास हाईवे पर खुद का रास्ता नहीं है इसे में सड़क के दोनों तरफ मन विभाद की भूमी है इसे में विभाद को डर था कि प्रापटी डीलरों विजर्व लेंड की भूमी पर आने जाने या वहाँ पर पक्का रास्ता ना निकाल देए ननीतार में कुछ छात्रों नेताओं ने कुमाँ विश्म विद्याले के कुल्पती प्रोफेसर एंड के जूशिष से मांग की है तो रेलि की जा रही है उसके लिए कोई मना ही नहीं है छातों ने कुलपती सिवार भी की जौरान कुलपती एंके जोशी का कहना है कि वो भी चाते हैं कॉलेज में चुनाव हूँअ का कहना है कि ये एक राजनीती का प्लेटफॉblack है जहां से राजनीता तैयार होते हैं जोशी ने कहा है कि पूरे उत्रक्षण में एक दिन ही चुनाव कोते हैं और इसके लिए सार्शन की तैयारी करनी है साशन को और उसके आदेश पर ही चुना किये जा सकते हैं अभी ऐसा कोई भी साशन की तरह से निर्देश नहीं मिला है जितने भी देखिया आज जितने भी बड़े नेटा बनते हैं वो भारे चात संग चुनाव सही आते हैं चाहे कोई विद्धियाले में या उनिवर्स्टीज में कोई प्रजेंडरों वाइस्पेज नहीं वही लोग अधितने नेटा बनते हैं कोहम चाहते हैं था चाहते हैं कि शात संग चुनाव होना निवारी है ए इसके लिए थियक साहत्य जैसा उनिवर्य में देखा गया है की पूरे प्रदेश employee को हमें यह पर चुनाव करान में कोई आत्ती लेकिन मैं दूसरे विष्ट्विद्याले पडियाले के भी हाilar पर कैसे देट दे सकता हूं इसके लिए साथ सूंग अभी में ये बच्चे मेरे पास आये थे इनका जो डेट उन्हों नहीं मुझे बताई मैं इसको सासन को देट बिज़ रहा हूं और एक डेट महां से आ जाने पर हम उस देट में चुनाव परा दिये जाएंगे चमोली में विकास खंड नरायन बगर के सवागार में आईजित किसान कल्यान रिंड मेलेक में आज 38 लाग के शूने प्रतिशत ब्याज दर के चेक शेत्र के काश्टकारों महिला समूओ को बाठे गए मुख्यतीती, सुरसती, कनेरी, उप महा प्रबंदन, डीसीबी, चमोली, दिक्षक, अंडवाल, साख प्रबंदक, मनीश कुमार के अध्यक्षता में शेत्र के काश्टकारों को 38 लाग रुपे के मद्यकालीन और अल्पकालीन शूने प्रतिशत ब्याज दर पर रिंड चेक गई है कि कास्टकार का भी विकास होगा और कास्टकार अपने कास्टकार विसका अपयों करते हूए उसका लाब जरूर लेता है और उसका लाब लेकर समштय का विरेन वापिस कास्टकार करता है और सरकार की योजनाओं का लाब तमाम कई लोगों को इसमें मिलता है मेरे देखने में लगा है कि आभ जो महिला है या महिला समोह जो इस कार सिमित्यों से जुड़े हैं या सहखारी अंदोलन्ग से या जुड़े हैं तो वो पूरू तो उसों से इपिसक्रिप आगे हैं जमा करने में और इस यूजियां का लाब लेने में किस्ते दो सालों को फाइदा मिला है आजी का इनकी दूगनी ही यह काफी लोगों की प्रगदी अच्छी हुई है रही बाद लिपन कि इसमें हमारे सेकार्टी भाग की तरफ से कलस्टर बनाया जा रहे हैं इससे पहले मैंने जूरू परशन पर एक लागदी पर रिंडिया था सम्मत्य हर्मेनि से और अपना कारवार करने के पर्षाट मैंने समय से पूर जो है एक लागदी पर जो है बैंक को समय जमा कर दिया उसका मुझे उसका अच्छा बेनिफिट मिला और उसके वाब में सब्सक्राइब अरिद्वार के आ रहे हैं नगर जुआलापूर सेत एक मकार में बुज़र्ग दंपत्ति के साथ दिन दहाड़े लाखों की लूट पात हुई है आपको बता दें कि बुज़र्ग पेशे से आयूवे डॉक्टर है और लुटेरे बुज़र्ग के खर मरीज बन कर पहुंचे थे और लाखों की लूट को अंजाम दे दिया वहीं सूश्रा मिलते ही स्वी सिटी कमले शुपाध्याय सीओ सिटी अभय प्रताव सेंग और जौलापूर एसो सीसी नेथानी मौके पर पहुंची और आसपास के लगे सीसी टीवी कामरे को खंगार का जांच परताल शुरू करती है तो ऐसे में हरीदवार का ये पूरा मामला है जहां पर आपको बता दें बुजर्ग दमपती के घर पर लाखों की लूट को अंजाम दिया गया है दरसल बुजर्ग दमपती जो हैं आपको बता दें के वो आईरवेट डॉक्टर हैं जिनके घर मरीज बन का लुटेरे पहुंचे थे और इस लाखों की लूट को अंजाम उनुने दे दिया नैंताल चुले के विकास खांडे कोटबाग में कोरोना काल के बाद दो सालों के बाद बैठक आईजवित की गई वहीं इस बैठक में विभाग्य अधिकार्यों के वानुपस्तिती के चलते बीडीसी संगठन में काफी आक्रोश देखने को मिला ब्लॉक सभागार में संगठनों की तरफ से नारेबासी कर बैठक का भहिशकार भी किया गया विभाग्य अधिकार्यों के ना आने से बीडीसी संगठन और प्रधान संगठन ने बीडीसी बैठक का भहिशकार किया इसी के साथ ही अगले आदेश तक बैठक को निरस्त करतिया कया है आपका एचुरेशन दिपार्टमेंट हो गया स्वास्ति विवागवा इसमें लचर भ्यास्ता है बिल्पूर्ट सब्सक्राइब और इस बैठक में भी जिले के आला अधिकारी उपस्तित नी रहे आपके ब्लॉक के अधिकारी उपस्तित नी रहे और जिन समंदित विवागो से अधिकारी उपस्तित नी रहे और इनकी उदाशिंता और इनकी अकरमहिता को देखते हुए आज हमने समस्त चेत्रपंचात संगडन ने इसका पुर्जोर ग्रोथ करा है इसका खंडन करते हैं और इसका बैसकार करा है आपनी बीटिसी और इसी के साथ इस बुलेटें में पिलाल करेतना ही आप देखते रहें निस फॉल इंडिया